वेलकम बेक टू माई योट्योब चैनल, आज हम करेंगे क्लास 11 की अकाउंटेंसी का चैप्टर नमबर 10 अकाउंटिंग फॉर गुड्स एंड सर्विस टेक्स जी एस्ट के प्रैक्टिकल कोशन का शलूशन नमबर 2 चलिए बिना देली के शुरू करते हैं अपना कोशन नमबर 2 जो कि मैंने अल्रेडी नौट भी कर रखा है यह टोटल एक ट्रांजेक्शन है जिनकी हम जर्नल एंट्री करना सिखेंगे जनरल एंट्री कंसेट एकदम से मैं इसमें GST का कुछ कंसेट एड हुआ है जिसमें आपको पता होने चाहिए कि कब आपको GST को है गोल्डन रूल से बहुत इंपोर्टेंट है यहां पर आपको एक चीज जो ध्यान में रखने है जब भी आप जनरल एंट्री करें अपने आपको एजन अकाउंट माने और एक बिजनस के परस्पेक्टिव दे सोचें आपको GST की जनरल एंट्री करने में और सेल्स रिटन हो तो आउट्पूट सी जी एस्ट और आउट्पूट एस्ट को डैबिट कर देंगे सिर्फ इचार बाते आपको समझनी है मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसका अपनी नोट्बुक में एक नोट बना ले ताकि आपको जब भी जनरल एंट्री करने बैठें आप तो यह आपके सामने हूं चलिए आप शुरू करते हैं अपने ट्रांजेक्शन को पहले ट्रांजेक्शन कहीं गई है पर्चेस गूट फॉर फाइव लैक फ्रॉम सुनिल ब्रो तो पर्चेस किया गया बिजनस ने वह भी उधार पर्चेस किया है क्योंकि कैश पर्चेस करने पर फॉर्टी फाइब तो टोटल हमें पेमें देनी होगी न अपने क्रेडिटर को वह देनी होगी फाइव लैक नाइंटी थाओजन रूपीज की इसके बाद आप निरेशन लिखिए और आप करते हैं अग नेक्स्ट ट्रांजेक्शन आई होगी आपको पह लिख्याओंटी तो अब हमने कर दी प्रचेस रिटन जो भी कुट्स हमने खरीज देते हैं उसमें 20,000 के कुट्स हमने वापिस कर दी है रीजन कुछ भी होता है अब देखिए इसके जूनल एंट्री क्या होगी अब हमने करिए पर्चेस रिटन करिये है अब पर्चेस को फिल तो कितने की पर्चेस रिटन करिए 20,000 की इस पर 9% CGST कैल्पूलेट करके 1800 आएगा 9% SGST कैल्पूलेट करके 1800 आएगा क्योंकि 20% का जब आप 9% कैल्पूलेट करेंगे तो तो टोटल जो हमने रिटन करें गुड्स कितने रुपय की है तोटल यह पर पाचलेगा कि हमने 23,600 रुपीस की रिटन करें आप करते हैं अब करते हैं कि यहां पर सेल हुई है मैंने बताया कि सेल जब भी होगी तो आउटपूट CGST आउटपूट SGST का क्या करेंगे क्रेडिट करेंगे तो अब इसमें अमाउंट फिल करिए तो टोटल हमें अमाउंट जो पे करना होगा 9,44,000 इंक्लोडिंग GST, GST जो हमें पे करना हो 72,000 CGST का करना है 72,000 SGST का करना है टोटल सेल जो हुई है वो 8,00,000 रुपीस के हुई है मैं आपको इसको इस तरी के समझें कि टोटल सेल 8,00,000 रुपीस के हुई है 8,00,000 पे आप 9% calculate करेंगे CGST तो 72,000 आएगा CGST भी 72,000 आएगा तो टोटल पेमेंट आप करेंगे वो 9,44,000 की करेंगे 9,44,000 की पेमेंट आपको मिलेगी आपको आपको थार्ट ट्रांजेक्शन में समझाई होगी आप करते हैं next transaction, next transaction good return by Meta & Company for 30,000 फो अब जिसनोंने हम से sales कीज़े न उन्हेन हमें goods return कर दे 30,000 रुपीस की तो इसे हम बोलते हैं sales return, sales return जब भी increase हो जाए तो आप उसको debit करतें हैं तो इसकी general entry होगे होगी sales return account debit to Meta & Company अब देखिए sales return हुआ तो output cgst और output sgst को क्या करेंगे debit करेंगे तो यहाँपे mention कीजिए output cgst account debit output sgst account debit अब amount को fill करिए तो 30,000 का क्या था sales return हुई है इस पर आपको 9% निकालेंगे या cgst तो 2700 आएगा sgst भी 2700 आएगा जो total sales return हुई है हमें वो मानी जाएगी 35,400 रुपीस की return हुई है हमें next transaction करते हैं next transaction वो समझने किया है goods withdraw by proprietor for personal use 10,000 तो goods withdraw किये गए proprietor से proprietor ने goods विद्रों किये अपने business से 10,000 रुपीस के तो इसकी यह transaction होती है वो होगी drawing account है to purchase account but मैंने बता कि drawing जब भी होगी input cgst to input sgst आप क्या करेंगे credit करेंगे तो आप लिखे to input cgst account to input sgst account अब amount में fill करिए 10,000 की purchase थी जिस पर आप 9% cgst लगाएंगे तो 900 आएगा 9% sgst भी 900 आएगा और drawing में total amount आएगा 11,800 रुपीस का इसके बाद आप इसकी narration करिए आप करते है next transaction goods distributed as free sample रुपीस 5000 तो goods को distribute किया गया है as a free sample 5000 पूची अब देखें यहाँ पर आपको लगता होगा कि business के लिए खर्चा है बिल्कुल business के लिए trust expense होता है पर यहाँ पर expense है तो आप input cgst input sgst को debit नहीं करेंगे क्योंकि मैंने आपको rule ने बताया कि free sample जब भी आएगा तो input cgst input sgst को credit करेंगे अगर आप debit कर देंगे na input cgst input sgst को मतलब यह हो गया कि आपने फिर से tax पे किया है आप यहाँ दखें कि free sample के case में input cgst input sgst को हमेशा credit करें इसकी जो transaction होगी इसकी जनरल entry होगी ऐसे लिख सकते हैं free sample account debit to input cgst account to input sgst account to purchase account अब यहाँ पे आपका amount फिल करना होगा तो total purchase जो free sample में total गया है तो 5900 आप लिखेंगे 450 का cgst collect हुआ है 450 का sgst और purchase कितनी है 5000 पेस के मतलब हमने free sample में जो good distribute किया है 5000 में 5000 का good distribute किया है जिसमें 9% sgst 650 का लगा 9% cgst भी 450 का लगा तो total goods जो हमने माना जाएगा कि free sample में दे दियें वह है 59 रुपे इंक्लूडिंग tax आई होप आपको six transaction भी समझ आई होगी आप करते है next transaction next transaction है paid advertisement expense by check to untie thousand यह हमारे लिए actual expense है तो expense है तो advertisement account debit to bank account करेंगे but input cgst or input sgst और क्या करेंगे अब debit करेंगे क्योंकि हमारा क्या expense है तो यहाँ पर mention किजिए advertisement account debit to bank account input cgst account debit input sgst account debit अब amount को fill करेंगे तो 20,000 करेंगे total हमने advertisement expense पर pay करा इस पर 9% cgst calculate कर 1800 आएगा 1800 input sgst पर आएगा और total जो हमने payment करेंगे payment निकली है तो 23,600 रुपीस की निकली है अब करते है next transaction जो कि बहुत ही ज्यादे important है payment made of balance amount of gst अब payment करिए balance amount gst कभी अभी भी क्या को ऐसा amount है जो हमें government को pay करना है tax का तो इसको एक working note से समझते है तो इसके लिए आप इस तरीका table बनाएंगे table में आप लिखेंगे cgst और sgst यहाँ पर लिखेंगे tax के bottom में output और input output मतलब होता है जितना tax हमने public को sale करके अपने goods and service sale करके receive किया वह होता है output और input मतलब होता है जो हमने pay किया at a time of purchase और जो हमारा expense हुआ जो हमने pay किया अब पहले output cgst के बात करते है output cgst के बात तो यहाँ पर देखिए कि output cgst में हमने कितना tax receive किया है हमने tax receive किया था 72,000 का right देखिए यहाँ पर third entry में बता रख है cgst 72,000 का जो की credit हुआ था हमें पैसा भी तो वापिस करना होगा यह tax लगा था वह tax वापिस करना होगा हमें तो यह हमने 2700 रुपिस माइनस करने होगे तो इसलिए जब भी आपको output वाला credit में हो वह प्लस करेंगे और output cgst आपका debit में हो तो आप माइनस करेंगे तो यह आपका जो आएगा output मानी जाएगी वह मानी जाएगी 69,300 रुपिस की ऐसी बात कर लेते है input की तो input को भी इसी तरीके समझना होगा input जो आपके debit हुआ है उन्हें प्लस करेंगे क्योंकि वह हमने पे कर रहा है और जो input आपके credit हुआ है वो हमने वापिस मिल गया क्योंकि हमने goods return करें होंगे purchase return की होगी हमने तो वह हमें वापिस मिल गया तो इसको इस तरीके समझे जो भी आपका input debit होगा उसे आप प्लस करेंगे जो भी input आपका credit होगा वह से आप माइनस करेंगे तो यहाँ पर debit कौन सा था प आपको के input देखे second entry में input cgst 1800 यह हमने माइनस कर दिया फिर 900 का देखेंगे तो यह 5th entry में input cgst 900 था और 6th entry में भी input cgst 450 था तो कहने की बात अगर मैं आपको एक line में समझाओ तो यह है कि output जो आपका credit होगा उसे प्लस करेंगे और जो आपका debit होगा वह आप माइनस आपको आपको कि हमें टेक्स कितना पे करना है तो यहाँ पर समझेए तो हमारे पास output में रिसीव हुआ है 69,300 यतना हमने collect किया है और हमने pay किया 43,650 अभी मैं खाली cgst की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब है cgst अभी हमें 25,650 और pay करना है तो इसको अगर आप different entry में करना चाहत है तो तीन entry आपको और करने पड़ जाएगी पर हम इसको एक ही entry में करेंगे हम combine entry करेंगे चलिए देखते हैं किस तरीके से combine entry होगी तो सबसे पहले आएगा output cgst account debit output sgst account debit to input cgst account to input sgst account to bank account bank account इसलिए क्योंकि यह payment हमें भी करनी है तो यहाँ पे cgst में debit से लिके 69, 39,300 sgst में 69,300 input में लिखिए 43,650 sgst में लिखिए 43,650 और total जो payment हमें भी करनी है government को 51,300 रुपी करनी है इसके बाद आप narration लिखिए tax balance paid to government आप करेंगे आप total तो total करके debit side आएगा 17,72,900 और credit side भी आएगा 17,72,900 तो दोस्तो आज के लिए इतना ही I hope you like this video if you like this video please do subscribe this channel thanks for watching